नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का gtt technology channel पे। तो गाइज आज आपके सामने है बजाज कंपनी की दमदार बाइक 2024 की new Bajaj Dominar 250 OBD2 E20 support के साथ। टोटल तीन कलर ऑप्शन के साथ ये बाइक आती है। अभी जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो ये है इसका Black Colour. अगर आप भी 2024 में dominar 250 लेने वाले हो या लेने की प्लानिंग कर रहे हो तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा। क्या क्या इसमें आपको फीचर्स मिल जाते हैं, Mileage कितना देती है, Top Speed कितने तक जाती है, स्पेसिफिकेशन क्या है और इसकी नई डिटेल में ऑन रोड कीमत क्या पड़ने वाली है, ये सारी जानकारी आपको वीडियो के अंत तक मिल जाएगी। तो चलिएगा इस वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके सबसे बड़े अपडेट के साथ में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ई ट्वेंटी की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है, मतलब कि आप इसमें 20% इथेनॉल ऐड वाला भी फ्यूल डलवा सकते हो। आगे में आपको डिस्प्ले दिया गया है जिसमें आप देख सकते हो चेक इंजन की लाइट दी गई है, बजाज की ब्रांडिंग मिल जाती है, एबीएस की लाइट दी गई है, इंजन टेम्परेचर आपको मिल जाता है और लो बैटरी अलर्ट आपको देखने को मिल जाती है। साइड स्टैंड की वार्निंग देख सकते हो और फ्यूल टैंक आपको फुल फाइबर बॉडी के साथ देखने को मिलता है। ग्लॉसी फिनिश आपको देखने को मिल जाती है। टैंक पैड यहाँ पे आप देख सकते हो तेरह लीटर की कैपेसिटी दी गई है और आगे में यहाँ पे आप देख सकते हो डोमिनर लिखा आपको मिल जाता है थ्री डी में क्रोम के फिनिश के साथ। सिल्वर कलर के यहाँ पे आपको ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं और फ्यूल टैंक काउल पे यहाँ भी आप देख सकते हो सिल्वर कलर के आपको कुछ इस तरह के ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो साइड में आपको हल्का सा जाली का सेटअप देखने को मिल जाता है, ये भी आपको फाइबर बॉडी का मिलता है। जाली का वर्क यहाँ भी आप देख सकते हो। इंजन पे यहाँ पे आप देख सकते हो बजाज की आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और सेफ्टी के लिए यहाँ पे आपको स्प्लिट क्रैश गार्ड देखने को मिल जाता है जो कि कंपनी फिटेड है। सिंगल पीस हॉर्न के साथ ये बाइक आती है। यहाँ पे आप इसका रेडिएटर देख सकते हो, लिक्विड कूल्ड सिस्टम यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, कैटलिटिक कन्वर्टर देख सकते हो, ऑक्सीजन सेंसर यहाँ पे आपको दिया गया है। इसके साथ साथ फाइबर बॉडी का आपको इंजन गार्ड दिया गया है, इंजन को धूल मिट्टी ये सबसे बचाने के लिए। एक सौ सत्तावन एम एम के आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाते हैं। सबसे अच्छी बात कि इस बाइक में आपको मिलता है सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स। राइडर के यहाँ पे आप एडजस्टेबल फुट पैक देख सकते हो, साइड स्टैंड कटअप जैसे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए गाइस फाइनली अब बात करें इसके इंजन और पावर की। तो इस बाइक में आपको मिलता है दो सौ अड़तालीस दशमलव सात सीसी का single cylinder liquid cool D O S C four stroke four valve D T S I twin spark engine. ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है सत्ताईस पी एस का पचासी सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है तेईस दशमलव पाँच एन एम का पैंसठ सौ आर पी एम पे। Mileage आपको तीस से पैंतीस के एम पी एल की ये बाइक निकाल करके दे देती है और Top Speed आपको एक सौ चालीस से पैंतालीस के एम पी एल का मिल जाता है। सीट कंफर्ट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्प्लिट सीट के साथ ये बाइक आती है। कुशन काफ़ी सॉफ्ट मिल जाती है, पिलियन और राइडर दोनों के लिए आठ सौ एम एम का आपको हाइट देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों अगर आप इस बाइक को लेने वाले हो तो एक बार टेस्ट ड्राइव जरूर लीजिएगा। स्प्लिट ग्रैब हैंडल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं मेट Black Colour फिनिश के साथ। सीट कॉल पे यहाँ पे आप देख सकते हो डी टू फिफ्टी की आपको बैजिंग देखने को मिल जाती है थ्री डी में क्रोम के फिनिश के साथ। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो रिफ्लेक्टर आपको देखने को मिल जाता है।
यहाँ पे आप सीट लॉकर देख सकते हो, यहाँ से आप अपने सीट को ओपन कर सकते हो। लेडी प्लेन सेफ्टी के लिए यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड दिया गया है और ओपन चैन सेट कवर आपको देखने को मिल जाती है फाइबर बॉडी के साथ में। बॉक्स वाले यहाँ पे आपको स्विंग आर्म दिए गए जिसके ऊपर आपको जानकारी दी गई है कि इसके फ्रंट और रियर टायर में कितना प्रेशर रखना है। पिलियन का यहाँ पे आप एडजस्टेबल फुट पैक देख सकते हो। तो चलिए गाइस नेक्स्ट अब चलते हैं इसके पीछे की ओर। तो सबसे पहले मैं इसके की को यहाँ से ऑन कर देता हूँ। तो यहाँ से आप इस बाइक का रेयर का व्यू देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाता है। स्प्लिट एलईडी के यहाँ पे आपको काफ़ी खूबसूरत टेल लाइट देखने को मिल जाते हैं, जिसकी रोशनी को यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो। और यहाँ पे आप इसका रेयर वाला मडगार्ड देख सकते हो, जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। एलईडी के यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं, ये आपको नॉन फ्लेक्सिबल मिलता है। रोशनी को यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो। नंबर प्लेट लगाने की यहाँ पे आप जगह देख सकते हो, नीचे साइड में आपको रिफ्लेक्टर दिया गया और नंबर प्लेट के लिए यहाँ पे आपको एलईडी वाले लाइट देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट अब चलते हैं इसके आगे की ओर। तो सबसे पहले यहाँ से आप इस बाइक का पूरा फ्रंट का व्यू चेकआउट कर सकते हो, कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाता है। सामने से यहाँ पे आप देख सकते हो ग्लॉसी Black Colour का आपको विंडशील्ड का ग्लास दिया गया है। नंबर प्लेट लगाने की यहाँ पे आप जगह देख सकते हो और एलईडी ब्लिंकर्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। ये आपको नॉन फ्लेक्सिबल मिलता है, अगर ये फ्लेक्सिबल रहता तो काफ़ी बढ़िया रहता, टूटने का खतरा बिल्कुल कम रहता। साइड बाय साइड आपको एलईडी सेटअप दिए गए और बीच में यहाँ पे आप देख सकते हो स्प्लिट एलईडी का सेटअप आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस बाइक में आपको डीआरएल का सेटअप नहीं दिया गया है, इसकी रोशनी मैं आपको आगे वीडियो में चेकआउट करा दूंगा। साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो ग्लॉसी फिनिश आपको देखने को मिल जाती है। इसके साथ साथ इसके फ्रंट में आपको सैंतीस एम एम डायमीटर के साथ यूएसडी फ्रंट फॉक टाइप के आपको सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपके राइडिंग को काफ़ी कंफर्टेबल बनाएगी। फुल फाइबर बॉडी के साथ यहाँ पे आपको इसका फ्रंट वाला मडगार्ड देखने को मिलता है। इसकी अगर सेफ्टी की बात करें तो यहाँ पे आपको 300 सौ एम डायमीटर के डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ ये बाइक आती है। बाइबरी का यहाँ पे आप कैलिपर देख सकते हो। इसके साथ साथ दोस्तों इसके फ्रंट में आपको मिलता है 180 17 का ट्यूबलेस टायर, 17 इंचेस का आपको एलॉय दिया गया है और एलॉय पे यहाँ पे आप देख सकते हो सिल्वर कलर की आपको स्ट्रिप भी देखने को मिल जाती है। टायर की पैटर्न को यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो और साइड व्यू मिरर यहाँ पे आप इसका देख सकते हो। काफ़ी मजबूत बिल्ड क्वालिटी के साथ इसका साइड व्यू मिरर आपको देखने को मिल जाता है। बाकी इस बाइक में काफ़ी लाइट क्लच यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। मेटल का आपको वारंट दिया गया है। पासिंग की स्विच आप देख सकते हो। अपर डिपर की यहाँ पे आपको स्विच देखने को मिल जाती है। नीचे में आप टर्न इंडिकेटर और यहाँ पे आप हॉर्न की स्विच देख सकते हो। सिंपल आपको हैंडल देखने को मिलते हैं। क्लिप ऑन बार टाइप का इस बाइक में आपको हैंडल बार देखने को नहीं मिलता है। रेड कलर का आप इंजन की स्विच देख सकते हो। मेन हेडलाइट की आपको स्विच देखने को मिल जाती है और नीचे में आपको सेल्फ स्टार्ट की स्विच दी गई है। दोस्तों इस बाइक में आपको हज़ार लाइट की स्विच देखने को नहीं मिलती है। और कंसोल की बात करें तो यहाँ पे आपको रिवर्स एलईडी डिस्प्ले मिल जाता है, जिसके नीचे साइड में आप देख सकते हो वाइल्ड चेक लाइट दी गई है, आरपीएम सिग्नल दिया गया है, न्यूट्रल की आपको वार्निंग मिल जाती है।
इसके साथ साथ दोस्तों डिजिटली आपको शो हो जाता है। फ्यूल गज देख सकते हो, स्पीडोमीटर यहाँ पे आपको दिया गया, घड़ी आपको देखने को मिल जाती है। आरपीएम मीटर यहाँ पे आप देख सकते हो, ओडोमीटर आपको मिल जाता है। ट्रिप वन ट्रिप टू आपको देखने को मिल जाती है। और आप एवरेज फ्यूल इकोनॉमी भी आप देख सकते हो इसके ट्रिप वन में और ट्रिप टू दोनों ही में। डीटीई देखने को मिल जाती है, मतलब कि डिस्टेंस टू एम्प्टी दिया गया। आपके फ्यूल टैंक में जितना भी फ्यूल है उसके हिसाब से आपकी बाइक और कितनी किलोमीटर जाने वाली है। सर्विस रिमाइंडर आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप इसकी की का सेटअप देख सकते हो। कंपनी ने इसमें आपको वेव की दी है और की पे आप देख सकते हो डोमिनोर की आपको ब्रांडिंग देखने को मिलती है। तो चलिए गाइस अब लगाते हैं इसके की को और चलते हैं इसके दूसरी ओर। अगर इसके डायमेंशंस की बात की जाए तो 180 केजी की आपको कर्व वेट मिल जाती है। व्हील बेस आपको चौदह सौ तिरपन एम एम के दिए गए और यहाँ पे आप इसका एग्जॉस्ट देख सकते हो जिसके ऊपर आपको मेटल का मफलर गार्ड दिया गया। ट्विन बैरल एग्जॉस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि दिखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। पिलियन का एडजस्टेबल फुट पैक देख सकते हो, राइडर का फुट पैक दिया गया है। ब्रेक पैड यहाँ पे आप देख सकते हो, रेयर ब्रेक ऑयल यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। और दोस्तों इसके रेयर में आपको मिलता है multi step adjustable monoshock with nitrox type के एडजस्टेबल वाले सस्पेंशन। सेफ्टी की बात की जाए तो यहाँ पे आपको 230 एम एम डायमीटर के आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ ये बाइक आती है। बाइबड़ी का यहाँ पे आप कैलिपर देख सकते हो। और इसके रेयर में आपको मिलता है 130 70 17 के आपको ट्यूबलेस टायर, 17 इंचेस का एलॉय दिया गया और टायर की पैटर्न को यहाँ पे आप देख सकते हो। इस बाइक में आपको रेडियल टायर देखने को नहीं मिलते हैं। तो चलिए अब मैं आपको इसके एग्जॉस्ट और इसके इंजन के आवाज़ को आपको सुना देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के नोट को सुन सकते हो। और आगे की ओर यहाँ पे आप इसकी मेन हेडलाइट की रोशनी को देख सकते हो। इसकी ब्राइटनेस आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो दोस्तों अब मैं आपको इसके लो बीम और हाई बीम के भी रोशनी को चेकआउट करा देता हूँ। तो यहाँ पे आप इसकी लो बीम और हाई बीम की रोशनी को चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए गाइस फाइनली अब बात करें इस बाइक की प्राइसिंग की। तो अभी जो इसकी एक शोरूम कीमत निकल के आ रही वो है एक लाख तिरासी हज़ार सात सौ छप्पन रुपीज़ और ऑन रोड कीमत पड़ने वाली है दो लाख अठारह हज़ार से लेके दो लाख बीस हज़ार के बीच में। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Tirhut Bajaj Maripur road Muzaffarpur स्थित शोरूम में। अगर आप लोग मुजफ्फरपुर से या आसपास के किसी भी सिटी से और बजाज के किसी बाइक का टेस्ट ड्राइव लेना चाहते हो तो यहाँ पे आप ज़रूर विजिट कीजिए। दोस्तों अगर आप भी अपने सिटी के On Road Price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय।